आज उस सावन की दूसरी सोमवारी है सावन मास का दूसरा सोमवार कई माईनों में विशेस है आज के दिन चार शुब सन्योग बन रहे है आज शावन अमवस्या है इसे हडियाली अमवस्या के नाम से भी जाना जाता है सोमवार होने के चलते यह सोमवती अमवस्या है इसके अलावा रुद्रभिशेक के लिए शिववाश भी है और आज पुनरवशु नर्शत्र भी है देवगर में दूसरे सोमवारी को लेकर बाबानगरी में श्रधालवों की भीड उम्री हुई है और पूरा मंदर परिसर गिड़वा वस्त्रधारी काबडियों से पटा हुआ है चारो और बोल बम के नारे गूंच रहे है श्रधालवों की भीड इतनी है की रूट लाइन नंदन पहार तक पहुँच गया है वही सुलब जल अरपर को लेकर जिला प्रशासन भी लगा हुआ है देर रात से ही जिले के उपायोक्त मंजुनात भजंत्री स्पी सुभाव च पहारी मंदर से इस वक्त समवादाता संदीप साथी पटना के शिवाले से समवादाता गौतम दोनों ही हमारे साथ जुड़े हुए हैं संदीप का रुख कर लेते हैं संदीप पहारी मंदर पर सुबह से ही भक्तों की भीड नजर आ रही है और बोल बम के नारे से पूरा मं अदर परिसर गूंच रहा है तस्वीरी दिखाईए संदीर इसलिए अनवेट में की जलसकारा नाचर ये दि सावन की बात करें तो सावन में हर एक सिवाले में इसी तरह की भीड देखने को मिलती है पहाडी मंदीर के अलावे एदी बात करें खूटी के अंगराबाडी की तो क्योंकि इस वक्त की बात करें तो हम अंगराबाडी खूटी में मौझूद हैं और आप देख सकते हैं अंगराबाडी का जो मुक्य परिसर है वहाँ पे सरधालू का जो हुदूम है वह देखने को म मिल रहा है अब पूरे सावन इसी तरह की भीड देखने को मिलती है खास कर सुमारी का दिन जो होता है उस दिन कापी संख्या में जो सरधालू है वे पहुंचते हैं और इस मंदीर की जो खासियत है इस स्यूलिंग की अंगराबारी की बात करें तो आप दे सकते हैं जो पूरा परिशर है यहां पे जहां पे स्यूलिंग अवस्थित है वहां किसी तरह का मंदीर का निर्मान आज तक नहीं हो सका है और कहा जाता है कि कभी भी एदि मंदीर बनाने की कोशिस की जाती है कंक्रीट पत्रों से तो वह स्वता तूड़ जाती है क्योंकि जो भगमान सिवसंक पूजा अर्चना है यहां पर हो रही है हम आपको सीधे सिवलिंग का भी दर्सन कराएंगे जो पेड़ पे खुद सिवलिंग के उतपन हुई थी और आज तक इस तक इस मंदीर का निर्मान इसी वज़ा से नहीं हो सका है कि बाबा खुले मेराना चाहते हैं यहीं वज़ा है क कि किसी भी कंक्रीट का यहां पर निर्मान नहीं हो सका है कई बार कोशिस की गई थी लोगों के द्वारा पर वा सफल नहीं हुआ तो कह सकते हैं जो सावन का महना है इस खूटी जीले के लिए काफी महत्तो रखता है और इस अंगरा बारी सिवाले की ये दिबात करें तो हजारों की संख्या में जो सिव भक्त हैं वे इस सावन के औसर पर यहां पहुंचते हैं और बाबा भोले नात पे जलाविसेग करते है आपको दिखलाना चाहेंगे या जो आप देख सकते हैं जो पेड़ है पेड़ के नीचे ही बाबा का जो सिव लिंग है वा खुद इसकी उत्पती हुई थी और तब से जो लगातार यहां जो सरधालू है वे पूजा के लिए पहुंचते हैं आप देख सकते हैं जो सरधाल आप तस्वीरें लगातार दिखाते रहिए इस वक्त समाधाता गौतम भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं गौतम भारी संख्या में भक्त पहुंच रहे हैं जलाभिशेक के लिए बाचीत कीजे भक्तों से तस्वीरें दिखाईए मंदिर की तस्वेर में आपको दिखाता हूँ कितनी देखिए दिन जैसे जैसे चरते जा रहा है वैसे वैसे जो है भक्तों की भीर उसका रही है मंदिर में कतार लग चुकी है सुब़ा से ही जो है ऐसे मंदिर में भीर थी मगर जो आप कतार देख सकते हैं तमाम भगतों की भीर यहां पे लगी हुए और इंतजार कर रहा हैं कि भगवान बोलेनत की पूजा करने के बाद जो है वो अपने दिन के शुवात किसी अन्य कार्यों से करेंगे दिखेंगे सुभा से ही लोग जो मंदिर में पहुंच रहे हैं उनकी एच्छी खासी भीर जो है और मंदिर के तरफ से भी विशेश बेवस्ता करके रखी गई है ताकि जो तमाम लोग आए उनके पूजा करने में जो है जो भीर होगी उससे उन्हें कोई दिक्कत ना होता है तमाम लोग जो है पूजा करने के लिए पहुंच रहे हैं और जो करता है कि लोगों से कुछ हम जरूरत बात कर लेते हैं कि सामन का ये जो सोंबार होता है ये खास पूजा का जो एक महत्तो होता है उन तमाम पूजा को लेकर क्या कुछ सोंच रखते हैं तमाम जो लोग हैं अपने घर से पूजा के लिए निकली हुई है और आज पहला दिन जो सोंबार का जूसरा जो सोंबार जो है उसमें भगवान भोलेनाथ की जो पूजा होगी उस पर जो हैं कुछ लोगों से दाय जरूर ले ले सावन का जो एक होता है शोंबार का जो पूजा होता है कितना महत्मों रखता है आज का सावन कुछ खास है और यह सोंबारी कुछ खास मुरत के साथ है हाँ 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 आज हर्याली थी है संबारी पूरा प्रशाद के साथ जो तमाम जो लोग है अपने पूजा के यहां पर पहुंच रही है और सभी के मन में एक एक्षा है कि भगवान बोले ना उनकी जो है जो कही जासकती उनकी भक्ति को शिकार करे और जो कहा जो तक बिश् नहीं करेंगे रस्मी क्योंकि देखे पूजा करना है जो आपने तो पूरा बोले बाबा का पुड़ा यहीं ले लिया है जी सब्सक्राइब हम लोग तो स्टूडेंट यहां पर पूजा करने ही आये थे अभी दुज्जस्ट हम लोग कोचिंग से निकले हैं कोचिंग से आ ब्युद्त है कंड़ी कोचिस की जरे किसी तरह की बीसाइब आंड़ ना रहे कोई दिक्कत और प्रसानी इन of अच्छी ब्वस्था भी मंदिर के तरफ से दि गई हैं मैं आपको दिखाए हो कंड़ persuade कर लोग है पुझा करने के बाद जो निचले अला कि बहुत जगों पर जो है शिवाले होते हैं अगर जो एक पृषिधी जो बात कर ली जाया तो बीहर के घर बात कर ले जाए बिहार में कई बिल्कुल बिल्कुल गौतम आप तस्वीरे लगतार दिखाते रहे हमें और इस वक्त संदीब भी हमारे साथ जुड़े हुए है संदीब भक्तों में खासा उत्सा है आज दूसरी सोमवारी को लेकर बात कीजे भक्त जन से कैसे आज के दिन को वो देखते हैं और कैसे भगवार की भक्ती में ली है ये दूसरी सोमवारी है और भक्तों की भीर आप देख सकते हैं हर एक सिवाले में देखने को मिल रही है जो सरधालू है उनसे भी बात करते हैं कि यह दि सावन के मत्तों की बात करें तो काफी लोग इस तिवार को मनाते हैं और सरीक होते हैं हर एक सिवाले में इसी तरह भीड देखने को मिलती है कुछ लोग हैं उनसे बात करते हैं सावन का महिना है किस तरह से इस वरत पुरिषर अधा से कर रहे हैं इस तरह से पूरे सावन को आप लोग मनाते हैं और इस सावन में हम लोग पूरे फास्टिंग के साथ रहते हैं और इस बाबा से हम लोग मतल्य मनो काम ना करते हैं कि हमारी इच्छा पूरी हो जाए इसने वर्षों से आप सावन का है जो आप फिरा फॉस्ट है सावन के मैने में जो भी जलाव इसे करता है इस सब धूरा होता है सब हम लोग आ रहे हैं तीरानबे से रहे हैं देख सकते हैं जो सरधालू है काफी संख्या में यहां पहुंचे हैं और लगातार तीरानबे से लोग है जो यहां पर पहुंच रही हैं पूजा के लिए आप कहा हैं हैं कुसम भीहार से किस तरह से इस पूरे सावन पर को मनाते हैं हम लग पूजा करते हैं महादेब का यह भार सावन अद ज़ल्वान ना करते हैं जो भी करता हैं कितने कामना कंठे जो समीती के लोग हैं उनसे भी बात करते हैं कि इस मंदीर की एक अलग ही कहानी है इस मंदीर में जो सिवाले आपको दिख रहा है भगवान भोले नात का वह पेड़ में खुद ही उत्पन हुआ था जिसके बाद लगतार इसकी पूजा हो रही है जो का लोगों की मानियता है इसके बाद बिजली के गिरने से उस पेड़ खतम हो गिया उसके बाद इबड़ गाच अपने आप निकला है इस सिवलिंग अपने आप है मतलब की जमीं से निकला हुआ सिवलिंग है और यह हम मेरी जहां तक जानकारी है इसको 70-80 बरस हो चुका है हम यहां पर करीब 1978 में हम यहां आये थे मेरा नाम संतोस कमार पुद्दा रहे हम यहां के को सद्यक्त है तो यहां की भगवान की दिया से यहां के मानता बहुत जो हो रहा है कहा जाता हरा जो फ्यूलिंग है च्वलिंग और कई बार लोगों के दुए कोसिस की गई है च्षट बनाने में उसके बाद नहीं बना कभी अने बाद केभी भी खुले में रहना पसंद करते हैं यह वजा है कि इस सिवाले के उपर कभी भी कंक्रीट या छत नहीं बन पाया कई बार अस्थानिये के दुआरा कोशिस की गई थी किसे कंक्रीट से मंदीर का रूप दिया जाया पर भाबा भोले ना तो ऐसा कभी होने नहीं दिये क्योंकि बा भी नहीं किया गया है और या जो आम का पेड़ था उसी में बावा भोले नात का या सिवलिंग जो है वा खुद इसकी उत्पती हुई थी और तब से कह सकते हैं लगबग 50-60 वर्ष गुजर चुके हैं और इसी तरह बावा भोले नात का यहां पे जो लोग हैं दर्सन करते हैं तो का जाता है कि सावन के सपावण महिने में बावा भोले नात पे जो भी जलाविसे करते हैं उनकी मनोकामना है पूरी होती है और जारखंड में जो अमरेश्वर धाम है या अंग्राबाडी का जो स्विमंदीर है वा कही ना कहीं पूरे राज्ये के साथ साथ देश मे रही वज़ा है कि परतेक सावन में इसकी जो महत्तो है अधीक होती है इसके साथ साथ सावन के अलावे भी यह दी बात की जाए तो उस दर्म्यान भी दूर दरा जिया अन्य राज्यों से जो लोग हैं सरधालू है वे यहां बाबा के सामने माथा टेकनिक के लिए पहुंच लोग पूजा हमें लीन है और जो कहार सकता है कि मैं आपको कुछ खास तस्वीरे भी दिखा देता हूं जो माननिये के रूप में जो हैं बिहार में सदसें बिहार बिधान परिषद के पूर्ब सवापती अभधेशना एंसिंग देखिए वो जो हैं वो पूजा आर्षना क कर रहे हैं बिधान पार्षद अभी जो है वो है भाजपा कर बरिष्ठ नेता के रूप में जो है इनकी बड़ी पहचान है बिधान परिषद के सवापती उनकी यहां पे पूजा करने के लिए पहुचे इसे इसे पहले भी कई लोगों के द्वारा जो है ये पूजा की जा कि खुद पूजा करने के पहुचे हैं मंदिर का पूरा प्रका तावन करना है और खास कर जो कहा ज़ता कि इस दिर पूजा महतो रखता है चाहिए हम तो बराबर स्याते रहते हैं इस मंदिर में बिल्कुल बहुत शुक्रिया गौतम आपका तमाम तस्वीरे साचा करने के लिए साथी संदीप आपका भी बहुत शुक्रिया भगवान शुट के दर्शन कराने के लिए